दोस्तों, अगर आप axis bank credit card के यूज़र हैं तो देखिए axisbank से अगर आप कुछ स्पेंड करते हैं एक बड़ा amount Axis bank credit card का यूज़ करके, तो देखिए अगर आपका बिल जनरेट होता है तो बहुत ज़्यादा अमाउंट आपको पे करना होगा। तो आप उस अमाउंट को ईजी इंस्टॉलमेंट में कन्वर्ट कर सकते हैं, मतलब emi में कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे करना है इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस दिखाएंगे नए मेथड से, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहे। तो देखिए सबसे पहले क्या करना है, आपको एक्सिस मोबाइल का एप्लीकेशन जो है उसको अपडेट कर लीजिएगा। तो देखिए अपडेट करके मैं ओपन करता हूँ, इसका एम पिन डाल के हम लॉगिन हो जाते हैं पहले। जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे हम लॉगिन हो चुके हैं। तो नीचे जो है creditcard का सेक्शन मिल जाता है, उसमें चले जाते हैं। देखिए यहाँ पे creditcard का सेक्शन है, उसमें चले गए। आपके पास जो creditcard होगा यहाँ पे शो कर दिया जाएगा। जैसा कि आपको पता है कि मेरे पास तीन कार्ड है। देखिए यहाँ पर flipkart axis bank credit card के बारे में मैं बताने वाला हूँ। तो flipkart axis bank credit card यहाँ पे शो हो रहा है, तो इसको जो है हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर जो है आपको कार्ड का आउटस्टैंडिंग अमाउंट, अवेलेबल बैलेंस वगैरह देखने के लिए मिल जाएगा। अब देखिए नीचे जाएंगे तो आपको convert to emi का ऑप्शन मिल जाएगा। अभी देखिए यहाँ पे जो है आपको कौन सा बिल कन्वर्ट करना है, देखिए जितना अमाउंट खर्चा करेंगे वो रहेगा, उसके सामने एक स्क्वायर बॉक्स रहेगा, तो उसको टिक लगा के आप convert to emi कर सकते हैं। अगर आप पूरे को करना चाहते हैं तो देखिए सिलेक्ट ऑल का ऑप्शन यहाँ पर है, उसको सिलेक्ट करिएगा। उसके बाद यहाँ पर कितना आपने अमाउंट सेलेक्ट किया है, कितना ट्रांजेक्शन सेलेक्ट किया वो यहाँ पे शो हो जाएगा। ये convert to emi two numbers दिखा रहा है, मैंने दो नंबर को सिलेक्ट किया, एक तीस हज़ार छः सौ नब्बे, नौ हज़ार तीन सौ इक्यानवे। उसके बाद convert to emi का ऑप्शन है, उसको जब क्लिक करिएगा तो यहाँ पे जो टेन्योर चूज़ करने का ऑप्शन आएगा कि आप कितने दिन के लिए चूज़ करना चाहते हैं, कितने महीने के लिए। तो देखिए यहाँ पे जो है आप छः महीना बारह महीना का कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर सिक्स मंथ हम यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पर सिक्स मंथ हो गया। उसके बाद यहाँ पे जो है आपको बताएगा कितना emi बनेगा और दोनों का। देखिए मैंने दो सिलेक्ट किया तो दोनों का emi वगैरह बताएगा, ठीक है। उसके बाद नीचे देखिए यहाँ पे टोटल emi दिखाएगा कि जितना भी बनेगा वो दिखाएगा। एक टर्म एंड कंडीशन होगा, उसको एक्सेप्ट करिएगा। उसके बाद convert to emi का ऑप्शन मिल जाता है, उसको क्लिक करेंगे। उस, उसके बाद यहाँ पर मोबाइल बैंकिंग का जो एम पिन है वो डालिएगा तो आपका emi convert हो जाएगा इजी वे में। यही एक सिंपल सा प्रोसेस है emi convert करने के लिए अपने बिल को, तो आप आसानी से यहाँ पर से कर सकते हैं।